देड़ साल के दुद्मुहे बच्चे का अपरहन नहीं हुआ बलकि उसकी सगी और चचेरी नाबालिक बहनों ने उसे गंगा में फीक दिया था परदाफाश हुआ तो पुलिस और घरवालों के पैरों तले जमीन खिसक गई बहनों ने केवल इसलिए किया कि उन्हें उसकी देखभाल करनी पड़ रही थी सीसी टीवी फुटेज के जरीये पर इसे गुत्थी को सुलज़ाने में कामियाब होग पाई है आरूपित बहनों को गिरफतार कर लिया गया है गंगा में मासुम की तलाश की जा रही है ज्वालापुर के कंखल इलाके में पंक्चर लगाने का काम करने वाले एक व्यक्ति का डीर साल का बीटा शुकरवार को लापता हो गया था CCTV फुटेज में शुक्रवाज सभा पांच बजे मासुम को इसकी सगी और चचेरी बहने बैग लेकर रेलवे पुल की तरफ जाती हुई दिख रही है और कुछ देर बाद खाली हाथ लोटती हुई दिख रही है दोनों बहनों में एक छड़ी और एक आटवी कक्षा में पढ़ती है और पूछ ताच में उन्होंने खौफना किस्ता बयान किया और उससे सब हक्के बतके रह गए है लापता बच्चे की बड़ी बहन ने बताया कि मां की तबित खराब रहती है कुछ दिनों पहले तक उसकी मां फैक्टरी में काम करने चली जाती थी और उसे ही अपने छोटे भाई की देखबाल करती थी जिससे वो तंग आ गए थी चुटकारा पाने के लिए उसने चचेरी बहन के साथ मिलकार छोटे भाई को थेले में लपीट कर गंगा में फैक दिया उन्होंने बताया कि कंखल शेतर में एक महिने पहले एक महिला ने अपने बच्चे को उसी तरह गंगा में फेक दिया था इस खबर के बाद उन्हें अपने भाई से छुटकारा पाने का तरीका सूझा और उन्होंने अपने छोटे भाई को एक बैग में ले जाकर गंगा नदी में डाल दिया अब गंगा नदी में बच्चे की तलाश की जा रही है Subscribe our channel and press the bell icon for more updates